यूट्यूब पे जब भी कोई टॉप परफॉर्मिंग mutual fund या फिर best mutual fund की वीडियो आती है तो ऐसी वीडियोस को देखने के लिए मेनली दो तरह के लोग सबसे पहले भागते हैं। वीडियो को स्किप मत करना, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो इन दो लोगों में सबसे पहले वो लोग आते हैं जो लोग mutual funds में अपना पैसा इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं, प्लान कर रहे हैं और अपने लिए एक बहुत ही अच्छा mutual fund ढूंढ रहे हैं। तो वो लोग ऐसी बहुत सारी वीडियोज़ देखते हैं अलग अलग यूट्यूबर्स की वीडियोज़ देखते हैं और जिस भी mutual fund का नाम उन्हें अलग अलग वीडियोस में सबसे ज़्यादा सुनने को मिलता है, वो लोग उसी mutual fund में अपना पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं। क्योंकि ऑब्वियसली अगर एक ही mutual fund का नाम उन्हें अलग अलग जगह से सुनने को मिलेगा, यानी कि कुछ ना कुछ खास तो उस mutual fund में होगा ही। सेम ऐसे ही जैसे कि अगर आपको एक मोबाइल फ़ोन परचेस करना है तो उस मोबाइल फ़ोन को परचेस करने से पहले आप बहुत सारे यूट्यूबर्स की अलग अलग रिव्यू वीडियोज़ देखते हैं कि उस मोबाइल फ़ोन में क्या अच्छा है और क्या ख़राब है। ये तो हो गए पहले लोग। दूसरे वो लोग आते हैं जो कि ऑलरेडी mutual funds में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं और वो लोग इस वीडियो को देख के ये जानना चाहते हैं, ये वैलिडेट करना चाहते हैं कि जिस mutual fund में उन्होंने अपना पैसा इन्वेस्ट किया है वो mutual fund इस वीडियो के टॉप लिस्ट में या फिर best mutual funds की लिस्ट में आता है या नहीं आता है। तो अगर आपका वाला mutual fund उस वीडियो के टॉप लिस्ट में या फिर बेस्ट लिस्ट में आता है तो आपको बहुत अच्छा लगता है कि यार मैं तो जीनियस हूँ, मैंने इसी mutual fund में अपना पैसा इन्वेस्ट किया है, मतलब मेरी लाइफ तो सेट है। लेकिन अगर वो mutual fund उस वीडियो के टॉप लिस्ट में नहीं आता है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा निराश हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार उस वाले यूट्यूबर ने तो ये वाला mutual fund अच्छा बोला था इसलिए मैंने इसमें इन्वेस्ट किया है, लेकिन इस वाले यूट्यूबर की लिस्ट में वो mutual fund है ही नहीं। फिर आपको लगता है कि यार ये सारे यूट्यूबर, सारी वीडियोज़ हमें मिलकर बस बेवकूफ़ बना रहे हैं, हमें कंफ्यूज कर दिया है, करे तो करे क्या, किस में इन्वेस्ट करें। तो अगर आपको भी कुछ ऐसे ही लगता है, आपके कुछ ऐसे ही कंफ्यूजन्स और पेन पॉइंट्स हैं, तो कोई बात नहीं, आप बस इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखेगा, क्योंकि वीडियो के लास्ट में ही मेनली मैं इन सब चीज़ों के बारे में बात करूंगा और इन सभी चीज़ों को आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो वीडियो के एंड तक आते आते आपको ये सभी बातें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी और आप ज़्यादा कॉन्फिडेंटली और निश्चिंत होकर अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर पाएंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ तीन ऐसे mutual funds की जिनमें आप अगले दस साल या इवन पंद्रह साल तक भी अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं बिना किसी चेंजेस के। और ये mutual funds आपको किसी भी दूसरे mutual funds के जैसे ही या फिर उनसे भी बेहतर रिटर्न्स दे सकते हैं लॉन्ग रन में। तो कौन कौन सी कैटेगरीज के mutual funds की मैं बात करने जा रहा हूँ। सबसे पहले हमारे पास होगा एक index fund, उसके बाद हमारे पास आएगा एक flexicap fund और फाइनली हमारे पास आएगा एक smallcap fund. और ये mutual funds एक्चुअली में कौन कौन से हैं, क्या इनके नाम हैं और क्यों मैंने इन mutual funds को चूज किया है अगले दस साल या इवन पंद्रह साल के इन्वेस्टमेंट्स के लिए, ये सभी चीज़ें आपको बस अभी पता चल जाएंगी। आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है रंजन और आप देख रहे हैं your Everyday Guide. तो वीडियो की शुरुआत करते हैं index fund से, और index funds के अंदर मेरे पास यहाँ पर तीन index funds हैं जिनको मैंने शॉर्टलिस्ट किया है इस वीडियो में कंपैरिजन के लिए। तो सबसे पहले हमारे पास आता है निफ्टी फिफ्टी का index fund, उसके बाद हमारे पास आता है H D F C index fund Nifty fifty plan, फिर हमारे पास आता है आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल का निफ्टी फिफ्टी index fund. तीनों ही निफ्टी फिफ्टी index funds हैं, यानी कि इनके जो बेंचमार्क हैं वो सेम ही हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं फंड एज की, तो तीनों ही फंड दस साल नौ महीने पुराने हैं, सेम एज के हैं। उसके बाद फंड साइज की अगर हम बात करते हैं तो U T I Nifty fifty index fund का जो फंड साइज है वो है twelve thousand five hundred ninety seven crore का। सेकंड पे हमारे पास आता है H D F C index fund जिसका फंड साइज है nine thousand eight hundred and twenty nine crore का।
फिर तीसरे नंबर पे हमारे पास आता है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का निफ्टी index fund, जिसका फंड साइज है 5207 करोड़ का। तो अगर आपने मेरी इससे पहले की कोई म्यूचुअल फंड कंपैरिजन वीडियो देखी है जहां पर मैं mutual funds को कंपेयर करता हूं, तो जैसे कि हम हमेशा करते आए हैं कि जिस भी म्यूचुअल फंड का जो भी पैरामीटर हमें ज़्यादा बेटर लगता है उस पैरामीटर को हम हमेशा यहाँ पर एक मार्किंग दे देते हैं, गुड की, न्यूट्रल की या फिर बैड की। और फाइनली सभी पैरामीटर्स को मार्क करने के बाद जो म्यूचुअल फंड हमें यहाँ पर ज़्यादा बेहतर दिखाई देता है उसी म्यूचुअल फंड को हम यहाँ पर बेहतर मान लेते हैं। ऑब्वियसली जो कंपैरिजन होता है वो ऐसे ही होता है। तो क्योंकि यहाँ पर यूटीआई निफ्टी 50 index fund का जो फंड साइज है वो काफ़ी बड़ा है और क्योंकि यहाँ पर हम 10 से 15 साल के इन्वेस्टमेंट्स की बात कर रहे हैं तो फंड साइज जो है वो मैटर करेगा। तो जिस म्यूचुअल फंड का फंड साइज ज़्यादा है, यानी कि ज़्यादा लोगों ने उस म्यूचुअल फंड के ऊपर ज़्यादा कॉन्फिडेंस अपना दिखाया है, तो यहाँ पर मैं यूटीआई निफ्टी index fund को एक गुड मार्क दे दूंगा उसके फंड साइज के बेसिस पे। अगली हम बात करते हैं एक्सपेंस रेशियो की। तो एक्सपेंस रेशियो अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा एक्सपेंस रेशियो है यूटीआई निफ्टी index fund का। और index funds में एक और चीज़ जो सबसे ज़्यादा मैटर करती है वो है उस म्यूचुअल फंड का एक्सपेंस रेशियो। तो अगर आप तीन या चार index funds को कंपेयर कर रहे हैं तो जिस index fund का एक्सपेंस रेशियो कम होगा वो index fund आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, क्योंकि लॉन्ग टर्म में index funds में आप जितने कम एक्सपेंसेस पे करेंगे यहाँ पर आपका उतना ही फायदा होगा। तो क्योंकि यहाँ पर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का जो निफ्टी index fund है इसका एक्सपेंस रेशियो सबसे कम है, तो हमारे लिए यही म्यूचुअल फंड अच्छा है in terms of expense ratio. तो इसको हम यहाँ पर मार्क कर देते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है एग्जिट लोड। और क्योंकि यहाँ पर हम लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट्स की बात कर रहे हैं, 10 साल या उससे ज़्यादा के इन्वेस्टमेंट्स की बात कर रहे हैं, और एग्जिट लोड अगर किसी म्यूचुअल फंड पे होता भी है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा एक साल के लिए होता है। तो एग्जिट लोड से हमें यहाँ पर कुछ खास फर्क नहीं पड़ता, तो एग्जिट लोड को हम यहाँ पर स्किप कर देंगे। बेंचमार्क हम देख ही चुके हैं, तीनों ही सेम बेंचमार्क को बिलोंग करते हैं। उसके बाद अगर हम रिटर्न्स की बात करते हैं तो returns three month, six months, one year, इन सबको देखने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि ये index funds हैं और सभी की परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट अराउंड सेम सी ही होती है। मेनली हमारे पास यहाँ पर जो रिटर्न्स हमें देखने हैं वो देखने हैं फाइव ईयर्स के रिटर्न्स। और फाइव ईयर्स के रिटर्न्स में भी यहाँ पर ज़्यादा अंतर नहीं है, 14.94, 14.83 और 14.90। और index fund जैसे कि हम जानते ही हैं कि index funds क्योंकि एक इंडेक्स को रेप्लिकेट करते हैं, उसको कॉपी करते हैं और सभी index funds आपस में सेम ही होते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो रिटर्न के डिफरेंसेस आ जाते हैं वो आ जाते हैं उनके ट्रैकिंग एरर की वजह से। ट्रैकिंग एरर जैसे कि आप देख सकते हैं यूटीआई का पॉइंट जीरो फोर है, इसका पॉइंट जीरो फाइव है और आईसीआईसीआई का पॉइंट जीरो फाइव है। तो रिटर्न्स की अगर हम बात करते हैं तो ऑनेस्टली index funds के अंदर मैं यहाँ पर रिटर्न्स को कंपेयर करने में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि index funds हैं, सेम ही इंडेक्स को पॉइंट कर रहे हैं, तो इनके रिटर्न्स भी 10-15 साल में सेम ही होंगे। ठीक है, थोड़ा बहुत फर्क आ जाएगा ट्रैकिंग एरर की वजह से, लेकिन मुझे कोई बड़ा फर्क यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। बट फिर भी अगर हम यहाँ पर मार्क करना चाहते हैं रिटर्न्स, तो यहाँ पर मैं यूटीआई निफ्टी index fund को एक यहाँ पर ग्रीन मार्क दे देता हूँ और उसके बाद जो हमारे पास आता है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, मैं इसको भी यहाँ पर एक ग्रीन मार्क दे देता हूँ। उसके बाद अगर हम अल्फा बीटा की बात करते हैं तो इनको कंपेयर करने में मैं यहाँ पर इंटरेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि index funds हैं, स्टैंडर्ड डिविएशन तीनों ही फंड का सेम सही है, कोई फर्क नहीं है। टर्नओवर रेशियो जो है वो एक्टिव फंड्स में ज़्यादा मैटर करता है, तो Index funds में हम यहाँ पर इसको कंपेयर करने में इंटरेस्टेड नहीं है। ट्रैकिंग एरर में कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है, point zero four, point zero five, point zero five, तो ट्रैकिंग एरर को भी हम यहाँ पर स्किप कर देते हैं। तो Index funds की अगर हम बात करते हैं तो जैसे मैंने आपको बताया था कि Index funds में एक्सपेंस रेशियो मैटर करता है, ट्रैकिंग एरर मैटर करता है और उस फंड का फंड साइज मैटर करता है। और अच्छी बात यह है कि तीनों ही Index funds का जो फंड साइज है वो बहुत अच्छा है। सबसे कम फंड साइज यहाँ पर हमारे पास पाँच हज़ार दो सौ सात करोड़ का है, जो कि अगेन अपने आप में बहुत अच्छा है। तो इन शॉर्ट अगर मुझे यहाँ पर इन तीनों ही Index funds में से किसी एक Index fund को चूज करना होगा तो मैं यहाँ पर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का Nifty fifty index fund choose करूंगा, सिर्फ इसलिए क्योंकि इसका एक्सपेंस रेशियो जो है वो काफ़ी कम है। फंड साइज़ को लेके मुझे यहाँ पर चिंता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी इसका फंड साइज़ काफ़ी अच्छा है। तो फाइनली हमारे पास शॉर्टलिस्ट होके जो एक फंड आ जाता है वो आ जाता है Index funds के अंदर ICICI Prudential Nifty fifty index fund. Okay, तो ये हो गई Index fund की बात। नेक्स्ट कैटेगरी हमारे पास आती है Flexicap funds की, और Flexicap fund के अंदर मैंने यहाँ पर शॉर्टलिस्ट किए हैं दो Flexicap fund, एक है H D F C flexicap fund और दूसरा है parag parikh flexicap fund. तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं फंड एज की, तो दोनों का ही फंड एज जो है वो ऑलमोस्ट सिमिलर सा है, ten years nine months, ten years five months, दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है। फंड साइज की अगर हम बात करते हैं तो H D F C flexicap fund का फंड साइज है thirty nine thousand seven hundred ninety four crore का, जबकि parag parikh flexicap fund का फंड साइज है forty two thousand seven hundred eighty five crore का। तो क्योंकि इस फंड का फंड साइज ज़्यादा है तो मैं यहाँ पर इसको एक मार्किंग दे दूंगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्सपेंस रेशियो की, तो H D F C flexi cap fund का एक्सपेंस रेशियो थोड़ा ज़्यादा है पॉइंट नाइन फोर परसेंट का, और parag parikh flexicap fund का एक्सपेंस रेशियो है पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट का, तो अगेन हम यहाँ पर मार्किंग इसी को देंगे। एग्जिट लोड की बात करते हैं, H D F C flexi cap fund का एग्जिट लोड है वन परसेंट का और parag parikh flexicap fund का एग्जिट लोड है टू परसेंट का, तो इसका एग्जिट लोड ज़्यादा है। लेकिन क्योंकि हम यहाँ पर मिनिमम दस साल के इन्वेस्टमेंट्स की बात कर रहे हैं तो एग्जिट लोड से मुझे फर्क नहीं पड़ता। बेंचमार्क दोनों ही Mutual Fund का सेम है। रिटर्न्स की अगर हम बात करते हैं तो थ्री मंथ्स और सिक्स मंथ्स के जो रिटर्न्स हैं ये सिर्फ आपके रेफरेंस के लिए है, मैं यहाँ पर इनको कंपेयर नहीं करूंगा। सीधे हम बात करते हैं वन ईयर के रिटर्न्स की, तो वन ईयर के रिटर्न्स parag parikh mutual fund के थोड़े से ज़्यादा हैं। उसके बाद अगर हम थ्री ईयर्स के रिटर्न्स की बात करते हैं तो वो H D F C flexi cap fund के ज़्यादा हैं। फाइनली अगर हम फाइव ईयर्स के रिटर्न्स की बात करते हैं जो कि एक्चुअली कंपेरेबल रिटर्न्स होते हैं, यहाँ पर अगर हम देखें तो parag parikh flexicap fund के रिटर्न ज़्यादा हैं। उसके बाद हमारे पास आता है अल्फा। अल्फा यानी कि किसी भी Mutual Fund ने अपने बेंचमार्क के मुकाबले कितने एक्स्ट्रा रिटर्न्स जनरेट किए हैं, तो अल्फा जितना ज़्यादा होगा वो Mutual Fund उतना ही आपके लिए बेहतर है। तो अल्फा क्योंकि यहाँ पर H D F C flexi cap fund का ज़्यादा है seven point nine two percent का, तो हम यहाँ पर इसको एक गुड मार्क देंगे। उसके बाद हम बात करते हैं बीटा की। बीटा यानी कि वो Mutual Fund कितना रिस्क कैरी करता है। तो बीटा जिस Mutual Fund का वन से कम होता है उसको लेस रिस्की बोला जाता है कंपेयर टू वो Mutual Fund जिसका बीटा वन से ज़्यादा है। तो बीटा क्योंकि यहाँ पर parag parikh flexicap fund का कम है यानी कि ये Mutual Fund कम रिस्की है, तो जितना कम रिस्क आप कैरी करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा है। तो हम यहाँ पर बीटा के लिए parag parikh flexicap fund को एक ग्रीन मार्क देंगे।
उसके बाद आता है स्टैंडर्ड डिविएशन, यानी कि कोई भी mutual funds अपने एवरेज रिटर्न से कितना ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है, कितना वॉलेटाइल है। तो किसी mutual funds का स्टैंडर्ड डिविएशन जितना ज़्यादा होगा, यानी कि वो mutual funds उतना ही ज़्यादा वॉलेटाइल है। तो ऑब्वियसली हमें यहाँ पर वो mutual funds चूज करना होगा जिस mutual funds का स्टैंडर्ड डिविएशन कम है। तो parag parikh flexicap fund का क्योंकि स्टैंडर्ड डिविएशन कम है तो हम ऑब्वियसली इसी को चूज करेंगे। उसके बाद आता है टर्नओवर रेशियो, यानी कि किसी भी mutual funds की जो होल्डिंग्स हैं उसमें कितने ज़्यादा चेंजेस आ रहे हैं और कितनी जल्दी वो चेंजेस आ रहे हैं। तो टर्नओवर रेशियो क्योंकि परसेंटेज में होता है और 34.61% पोर्टफोलियो एलोकेशन में चेंज आना एक बहुत ही हाई वैल्यू होती है। अगर किसी भी mutual funds का जो टर्नओवर रेशियो है वो 25% से ऊपर का होता है, उस mutual funds को मिसमैनेज mutual funds बोला जाता है, यानी कि उस mutual funds को सही से मैनेज नहीं किया जा रहा है, उसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस आ रहे हैं। वहीं comparative to H D F C flexi cap fund, अगर मैं यहाँ पर parag parikh flexicap fund की बात करता हूँ तो इसका टर्नओवर रेशियो खाली 5.28% का है। तो मैं यहाँ पर again parag parikh flexicap fund को ही एक मार्क दूंगा, तो यही mutual funds हमारे लिए बेटर होगा टर्नओवर रेशियो के हिसाब से। तो फाइनली अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो ज़्यादा ग्रीन मार्क हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं parag parikh flexicap fund के अंदर। फ्लेक्सी कैप mutual funds के अंदर मैंने यहाँ पर H D F C flexi cap fund को इसलिए शॉर्टलिस्ट किया था क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस जो है वो पिछले कुछ सालों में बहुत अच्छी जा रही है। पिछले तीन साल के रिटर्न्स आप देखते हैं या पिछले एक साल के रिटर्न्स देखते हैं, पिछले छः महीने के रिटर्न्स देखते हैं, तो H D F C flexi cap fund ने अपने रिटर्न्स के मुकाबले में parag parikh flexicap fund को थोड़ा पीछे छोड़ा हुआ है। लेकिन अगेन हम यहाँ पर एक दो साल या पाँच साल के इन्वेस्टमेंट्स की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर दस साल के इन्वेस्टमेंट्स की बात कर रहे हैं बिना अपने पोर्टफोलियो को चेंज किए। तो मेरे ख्याल से यहाँ पर आपके लिए जो बेस्ट चॉइस बन जाता है flexicap fund के अंदर वो बन जाता है parag parikh flexicap fund. इस फंड की अच्छी बात यह भी है कि क्योंकि parag parikh flexicap fund foreign equity investments में भी आपकी इन्वेस्टमेंट्स करता है, ऑल्दो अभी फॉरेन इक्विटी इन्वेस्टमेंट्स बंद हैं, लेकिन अगर फ्यूचर में कभी फॉरेन इक्विटी इन्वेस्टमेंट्स ओपन होती हैं तो parag parikh flexicap fund में आपको यहाँ पर ज़्यादा अच्छा बेनिफिट देखने को मिल सकता है। तो parag parikh flexicap fund को फाइनली हम यहाँ पर चूज कर लेते हैं फ्लेक्सी कैप फंड्स के अंदर। नेक्स्ट और फाइनल कैटेगरी हमारे पास आती है small cap funds की, और small cap fund में मैंने यहाँ पर अगेन दो mutual funds को चूज किया है। एक है nippon india smallcap fund, दूसरा है S B I small cap fund. Fund age की बात करते हैं तो फंड एज दोनों का ही सेम है, दस साल नौ महीने का है। फंड साइज की अगर हम बात करते हैं तो निपॉन इंडिया स्मॉल कैप का जो फंड साइज है वो है thirty seven thousand three hundred and seventy four crore का। S B I small cap fund का जो फंड साइज है वो है twenty one thousand three hundred and twenty crore का। तो फंड साइज क्योंकि nippon india smallcap fund का अच्छा है तो इसको हम यहाँ पर एक मार्किंग देंगे। अगली हम बात करते हैं एक्सपेंस रेशियो की। तो एक्सपेंस रेशियो में यहाँ पर कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है, खाली पॉइंट जीरो टू परसेंट का अंतर है। बट फिर भी क्योंकि कंपेरिजन की बात हो रही है तो एक्सपेंस रेशियो क्योंकि S B I small cap fund का कम है तो हम इसको यहाँ पर मार्क कर देते हैं। एग्जिट लोड दोनों ही फंड का यहाँ पर वन परसेंट है तो इससे हमें फर्क नहीं पड़ता। बेंचमार्क की अगर हम बात करते हैं तो इसका बेंचमार्क है निफ्टी स्मॉल कैप 250 टीआरआई और इसका बेंचमार्क है S and P B S E 250 small cap T R I, यानी कि स्मॉल कैप के अंदर top 250 small cap companies. Returns की अगर हम बात करते हैं तो सीधे हम यहाँ पर कंपेयर करेंगे सबसे पहले वन ईयर के रिटर्न्स को। तो वन ईयर के रिटर्न्स निपॉन इंडिया स्मॉल कैप के बहुत ज़्यादा हैं compare to SBI small cap fund. उसके बाद अगर हम बात करते हैं थ्री इयर्स के रिटर्न्स की, तो थ्री इयर्स के returns again Nippon India small cap fund के ही ज़्यादा हैं 45.82 परसेंट के। फिर हमारे पास आते हैं फाइव इयर्स के रिटर्न्स जो कि again Nippon India small cap fund के ही ज़्यादा हैं। अब क्योंकि consistently Nippon India small cap fund के रिटर्न्स जो हैं वो ज़्यादा गए हैं, तो ऑब्वियसली उसका अल्फा भी ज़्यादा होगा, तो इसका अल्फा है नाइन पॉइंट फोर वन परसेंट का, जबकि S B I small cap fund का जो अल्फा है वो है फाइव पॉइंट फाइव सिक्स परसेंट का। तो ग्रीन मार्क हम देंगे Nippon India small cap fund को। बीटा की अगर हम बात करते हैं तो इसका बीटा है पॉइंट एट सिक्स परसेंट का, इसका बीटा है पॉइंट सेवन वन का। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि बीटा जिस फंड का कम होगा वो फंड आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा, तो बीटा के लिए हम इस वाले फंड को S B I small cap fund को मार्किंग दे देंगे। फिर हम बात करते हैं स्टैंडर्ड डिविएशन की, तो स्टैंडर्ड डिविएशन में जो ज़्यादा डिविएट कर रहा है, ज़्यादा वोलेटाइल जो है वो है Nippon India small cap fund, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। दूसरी तरफ हमारे पास है S B I small cap fund जो कि लेस वोलेटाइल है, तो हम यहाँ पर इसको एक गुड मार्क देंगे। फाइनली हमारे पास आया है टर्नओवर रेशियो, तो 21 परसेंट का टर्नओवर रेशियो है Nippon India small cap fund का और 8 परसेंट का टर्नओवर रेशियो है S B I small cap fund का। टर्नओवर रेशियो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर टर्नओवर रेशियो 25 परसेंट से ज़्यादा का होता है then that mutual fund is considered as mismanaged mutual fund. तो टर्नओवर रेशियो भले ही Nippon India small cap fund का ज़्यादा है, 21 परसेंट का है, बट फिर भी वो रेंज में है तो इसको हम कंसिडर कर सकते हैं। बट कंपैरिजन की अगर हम बात करते हैं तो S B I small cap का जो टर्नओवर रेशियो है वो कम है। तो ये हो गया सारा कंपैरिजन स्मॉल कैप के दो फंड्स के बीच में। और अगर हम बात करते हैं कि इन दोनों फंड्स में से हम किस फंड को कंसीडर करना ज़्यादा पसंद करेंगे लॉन्ग टर्म के लिए, 10 साल या 15 साल के लिए, तो मेरे ख्याल से हमें यहाँ पर कंसीडर करना चाहिए Nippon India small cap fund को। लेकिन आप कहेंगे कि यार इसका बीटा भी ज़्यादा था, इसका स्टैंडर्ड डिविएशन भी ज़्यादा था, इसका टर्नओवर रेशियो भी ज़्यादा था, तो फिर आप इसको चूज़ क्यों कर रहे हैं? तो मैं यहाँ पर आपको याद दिला देता हूँ कि हम यहाँ पर एक स्मॉल कैप mutual fund में इन्वेस्टमेंट्स की बात कर रहे हैं और जैसे कि सब लोग जानते हैं ये एक फैक्ट है कि स्मॉल कैप जो कैटेगरी है वो काफ़ी वॉलेटाइल कैटेगरी है, यानी कि थोड़ा सा एक्स्ट्रा रिस्क कैरी करती है। तो अगर आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा रिस्क लेकर आपको रिटर्न्स जो हैं वो कंसिस्टेंटली बहुत ज़्यादा मिल रहे हैं, बहुत अच्छे रिटर्न्स मिल रहे हैं, ज़्यादा अल्फा यहाँ पर आपको मिल रहा है, तो मुझे लगता है कि आपको स्मॉल कैप कैटेगरी में एक ऐसा mutual fund चूज़ करना चाहिए जो आपको रिटर्न्स अच्छे दे रहा है और फंडामेंटली यानी कि उसके जो बाकी फंडामेंटल्स हैं वो भी अच्छे हैं। एक्सपेंस रेशियो उसका ठीक है, फंड साइज इसका ज़्यादा है और ये काफ़ी पुराना फंड है। तो अगर मैं अपनी चॉइस की बात करूँ तो इन दोनों ही फंड्स में से मैं चूज़ करना पसंद करूँगा Nippon India small cap fund को, क्योंकि मुझे ऑब्वियसली स्मॉल कैप के अंदर मैं जानता हूँ रिस्क ज़्यादा होता है, लेकिन मुझे रिटर्न्स भी उसके हिसाब से ज़्यादा चाहिए। बाकी टोटली आपके रिस्क टॉलरेंस पर डिपेंड करता है। अगर आपको लगता है कि आपके लिए स्मॉल कैप फंड के अंदर S B I small cap fund बेहतर रहेगा, आपको स्मॉल कैप में भी कम रिस्क चाहिए, बट फिर भी अगर मैं फैक्चुअली बात करूँ तो यहाँ पर रिस्क के मुकाबले में आप कोई बहुत बड़ा रिस्क नहीं ले रहे हैं निपॉन इंडिया स्मॉल कैप में अपनी इन्वेस्टमेंट्स करके। तो फाइनली मैं यहाँ पर इस फंड को चूज कर लेता हूँ।
तो जिन भी mutual fund को मैंने अभी अभी आपको कंपेयर करके दिखाया है, एक्सेल शीट में रखा था, ऐसा नहीं है कि इन mutual funds को मैंने जानबूझ के रखा है और एक mutual fund को अच्छा दिखा के उसमें आपका पैसा मुझे इन्वेस्ट करवाना है, ऐसा करके मुझे कहीं से कोई पैसा नहीं मिलने वाला। मैंने यहाँ पर बस जो बेस्ट अवेलेबल mutual funds थे जिन पे आप भरोसा कर सकते हैं उन mutual funds को रख के उनके बीच में कंपैरिजन किया है, सही डेटा, सही एनालिसिस और सही कंपैरिजन के साथ, जिससे कि आप ये समझ पाएँ कि आपके लिए कौन से mutual fund अगले 10 साल 15 साल ऐसे ड्यूरेशन के लिए फ्यूचर के लिए आपके लिए अच्छे होंगे। ओके, तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जिसको मुझे लगता है कि किसी भी इन्वेस्टर को इग्नोर नहीं करना चाहिए, उसके बारे में हम बात करेंगे। हम बात यहाँ पर करते हैं एज फैक्टर ड्यूरिंग इन्वेस्टमेंट्स की। तो जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं यहाँ पर ये अज्यूम नहीं कर सकता कि आप सब लोग एक ही एज के हैं, ऑब्वियसली ऐसा पॉसिबल नहीं है। और मेरे चैनल पे आने वाले विजिटर्स का अगर मैं डेटा निकाल के देखता हूँ तो मुझे यहाँ पर यही देखने को मिलता है कि 25 ईयर से ऊपर के जो लोग हैं वो मेरी वीडियोज़ को ज़्यादा देखते हैं। तो हो सकता है कि आपकी एज थर्टी हो, फोर्टी हो, फिफ्टी हो, इवन सिक्सटी या सिक्सटी फाइव प्लस ईयर्स के लोग भी मेरी वीडियोस को देखते हैं। और क्योंकि मैं यहाँ पर नेक्स्ट टेन फिफ्टीन ईयर्स तक इन mutual funds में इन्वेस्टमेंट्स करने की बात कर रहा हूँ और आप लोग जो कि अलग अलग एजेस के हैं, आप सभी लोग अगर इन mutual funds में बिल्कुल एक ही तरह से अपनी इन्वेस्टमेंट्स करेंगे तो ऐसा करना ठीक नहीं होगा। जिस तरह से एक थर्टी ईयर्स का इन्वेस्टर अपनी इन्वेस्टमेंट्स इन mutual funds में अगले दस साल के लिए करेगा, सेम ऐसे ही सिक्सटी ईयर्स के सीनियर सिटीजन अपनी इन्वेस्टमेंट्स नहीं कर सकते। तो जल्दी से मैं एज वाइज इसे भी यहाँ पर ब्रेक डाउन कर देता हूँ। तो अगर आपकी एज है थर्टी और आप नेक्स्ट टेन ईयर्स यानी कि फोर्टी ईयर्स की एज तक के लिए अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको index funds के अंदर अपनी एलोकेशन जो रखनी चाहिए वो रखनी चाहिए थर्टी फाइव परसेंट की, यानी कि हर दस हज़ार रुपये पे आपको यहाँ पर index fund के अंदर पैंतीस सौ रुपये इन्वेस्ट करने चाहिए। वहीं Flexicap fund में आपको रखना चाहिए फोर्टी परसेंट एलोकेशन और smallcap fund के अंदर आपको रखना चाहिए ट्वेंटी फाइव परसेंट एलोकेशन। वहीं अगर मैं बात करता हूं कि अगर आपकी एज है फोर्टी और आप यहाँ पर फिफ्टी ईयर्स की एज तक के लिए अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं तो index fund के अंदर आपको यहाँ पर एलोकेशन रखना चाहिए फोर्टी परसेंट का, फ्लेक्सी कैप में आपको रखना चाहिए फोर्टी फाइव परसेंट का और smallcap fund के अंदर आपको रखना चाहिए फिफ्टीन परसेंट का एलोकेशन। अगर आपकी एज है फिफ्टी ईयर्स और आप सिक्सटी ईयर्स की एज तक के लिए अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं तो आपको index fund में अपनी एलोकेशन रखनी चाहिए फोर्टी फाइव परसेंट, फ्लेक्सी कैप में भी आपको अपनी इन्वेस्टमेंट्स रखनी चाहिए फोर्टी फाइव परसेंट की ही और smallcap fund के अंदर आपको अपनी इन्वेस्टमेंट्स रखनी चाहिए टेन परसेंट की। वहीं अगर आपकी एज अगर सिक्सटी प्लस है यानी कि ये वो एज है जहां पर आपको ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहिए, तो इक्विटी में आपको अपना एलोकेशन यहाँ पर कम कर देना चाहिए और जो डेट और दूसरे इंस्ट्रूमेंट्स हैं उसके अंदर आपको अपनी एलोकेशन बढ़ा देनी चाहिए। तो index funds क्योंकि प्योर इक्विटी फंड्स होते हैं, लेकिन index fund आपके लिए एक अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन भी है, तो index fund में आपको यहाँ पर अपना एलोकेशन थर्टी परसेंट ही रखना चाहिए। फ्लेक्सी कैप में आपको यहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स नहीं करनी है, स्मॉल कैप में आपको यहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स नहीं करनी है। इनकी जगह पर आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं अपने लिए थोड़े से और सेफर फंड्स यानी कि balance advantage funds with dynamic asset allocation. तो ये जो बैलेंस एडवांटेज फंड है ये एक तरह से हाइब्रिड फंड्स की ही कैटेगरी होती हैं जिनके अंदर इक्विटी और डेट दोनों का ही एलोकेशन होता है। तो बैलेंस एडवांटेज फंड के अंदर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का बैलेंस एडवांटेज फंड आता है या फिर एचडीएफसी का भी बैलेंस एडवांटेज फंड आता है विद डायनेमिक एसेट एलोकेशन। तो इनके अंदर आप अपनी एलोकेशन रख सकते हैं थर्टी परसेंट की। तो थर्टी परसेंट आपने इन्वेस्ट कर दिया index fund के अंदर, थर्टी परसेंट आपने इन्वेस्ट कर दिया बैलेंस एडवांटेज फंड के अंदर, बाकी जो फोर्टी परसेंट अमाउंट आपके पास बचता है उस फोर्टी परसेंट अमाउंट को आप यहाँ पर फिक्स डिपॉजिट यानी कि एफडी में रख सकते हैं। अब क्योंकि आप सिक्सटी प्लस हैं, सीनियर सिटीजन की कैटेगरी में आते हैं, तो यहाँ पर आपको एफडी में काफ़ी अच्छा इंटरेस्ट रेट मिल जाएगा। तो आप ऑलमोस्ट किसी भी अच्छे डेट फंड के बराबर के रिटर्न्स बहुत आसानी से ले पाएंगे। अब फाइनली मैं यहाँ पर आपके कुछ डाउट्स क्लियर कर देता हूँ टॉप परफॉर्मिंग mutual funds को लेके। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग ये कहें कि यार फ्लेक्सी कैप में आपने वो वाला mutual fund क्यों नहीं लिया, या फिर स्मॉल कैप में आपने वो वाला mutual fund क्यों नहीं लिया, उस mutual fund ने पिछले एक दो साल में बहुत अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। दिए होंगे, इस बात से मैं बिल्कुल भी इनकार नहीं कर रहा हूँ। एक बात जो मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ कि जो आज की मैंने वीडियो बनाई है, ये वीडियो मैंने टॉप परफॉर्मिंग mutual fund के ऊपर नहीं बनाई है। मैंने यहाँ पर उन mutual fund को चूज़ किया है जो फंडामेंटली अच्छे हैं, जिन mutual fund के अंदर आप बिना सिरदर्दी के लॉन्ग टर्म के लिए 10 साल या 15 साल के लिए अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। एक्सिस mutual fund की अगर मैं बात करता हूं तो दो साल पहले एक्सिस के सभी mutual funds large cap, mid cap, small cap top ranking में आते थे, लेकिन आज उन सभी mutual funds की जो रैंकिंग है वो काफ़ी नीचे चली गई है। मैं खुद भी एक्सिस mutual fund में आज भी इन्वेस्टेड हूं और अभी कुछ समय के लिए और इन्वेस्टेड रहूंगा जब तक मुझे एक सही रीज़न नहीं मिल जाता एक्सिस mutual fund को एग्जिट करने का। हर साल नए नए टॉप परफॉर्मिंग mutual funds को देख के उनमें अपनी इन्वेस्टमेंट्स करना और पुराने mutual fund से एग्जिट कर देना, ना तो ये खेल मैं खुद करता हूँ और ना ही मैं ये खेल करने के लिए किसी को सजेस्ट कभी करूँगा। किसी भी mutual fund ने अगर शॉर्ट ड्यूरेशन में एक दो परसेंट या तीन परसेंट के ज़्यादा रिटर्न्स दे दिए हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वही mutual fund अच्छा है, उसी mutual fund में आपको अपनी इन्वेस्टमेंट्स करनी चाहिए। ये सभी चीज़ें आपके पास दिमाग की भ्रांति हैं, इससे कुछ खास फर्क लॉन्ग टर्म में नहीं पड़ेगा। जरूरी है कि आप फंडामेंटली अच्छे mutual funds अपने लिए चूज करें और अपनी इन्वेस्टमेंट्स निश्चिंत होकर उनके अंदर करें और आपका जो भी नौकरी पेशा है आप उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि अगर आप mutual funds mutual funds का खेल ही करते रहेंगे तो मेरे ख्याल से आप यही करते रह जाएंगे। और इवन ये भी पॉसिबल है कि अगर फ्यूचर में मैं खुद भी टॉप परफॉर्मिंग mutual funds के वीडियो बनाऊं तो इन mutual funds को उन टॉप परफॉर्मिंग mutual funds के वीडियोस में ना रखूं, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया कि किसी भी mutual fund का टॉप परफॉर्मिंग लिस्ट में आना ये सिर्फ समय समय की बात होती है। जरूरी नहीं है कि एक mutual fund लाइफ टाइम तक टॉप परफॉर्मिंग mutual fund की लिस्ट में रहे, वो वहां से नीचे उतरे ही ना। मार्केट की परफॉर्मेंस के हिसाब से, mutual funds के एलोकेशन के हिसाब से इन mutual funds की जो रैंकिंग है ये ऊपर नीचे होती रहती है। वैसे मैंने इस टॉपिक के ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियो बहुत पहले बनाई थी, आप इस वीडियो को जाके चेक कर सकते हैं, आपके बहुत सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो के नीचे जो लाइक बटन है उसको क्लिक करके मुझे बताइए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.